एक पुरानी कहानिया जरूर सोनाता हूँ बड़ी शानदार है सौ बार सुना चुका हूँ एक सौ एक वी बार कौन सुना चाता है तो बतावा तो वो एक कववा ठा और कववे को तकलीफ के आती जानते हैं कववे का रंग क्या होता है अरे वा मुझे तो पता ही नहीं था या क्या बात बताई तुम्हें नो मुझे धन्ने हो गया मैं कहा है तुम्हारे चरण में धूँ तो कवा काला था मज़ा आया संके सादू निकले सादू के गाल पे एक मोती टब का पानी का सादू ने चैरा उठा के उपर देखा तो कवा रो रहा था सादू ने बोला रोता क्यों है तो उसने बोला रो नहीं तो क्या करो ये जीवन दिया काला बनाया को रंग है सादू ने बोला खुश नहीं है बिल्कुल नहीं क्या तकलीफ है वोले तकलीफ है जिसके घर पे बैठों काओं काओं करों लोग उड़ाएं कोई पालता है हूं को आज तक आपने देखा किसी कवे को किसे ने पाल के खाना खिलाया दो रोटी खिलाई श्राग पे काम आता हूं जूटा खिलाते हैं मुझको और तुम चाहते हो क्या बनाए य शांती का प्रतीब हाँ सदुने बोला आज मनाया तुझे हंस लिकिन एक वादा है जाके एक बार हंस मिला उससे मिल तो आ अब भागा भागा गया हंस भाई क्या मस्त रहता ना थू क्या रंग तुझे भगवान ने दिया हाई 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 पानी में पैडल मारता किसी को पता ट्रोकें भूण सफेश नहीं है लोग तस्वीर खिच्तें आंडे मेरी खीचरें मेरी खिच रहा है सफेद में सफेद में आता ही नहीं हूं किसी मह रंगा मुली को समय है वह खुश नहीं घुष नहीं है वेए बिल्कुल कर उसने पुछे क्या बनना चाहता है पुछा पैरट बना दो सर्वस क्या चूच क्या रंग लोग पालते उसको मिठू मिठू बुलाते बोलता इन सारे बना दो प्रभू एक बगवान ने बोला बनाया एक शल्ट जाक एक बार बनाया अभी दूनों भागे भागे पैरट को ढूटे अब एक जंगल में एक पेड़ पे बहुत सारे तोते रहते रहते हैं अब वो तोते ढूंड रहे हैं तोते का हैं उस पेड़ के तिन चार चकर लगाए फाइनली तोता मिला तोता बाई क्या मस्ट जिन्दगी रहता है मिठु मिया क्या मस्त जिंदगी है तेरा कितना खुश रहता है क्या सुरालालाल सुर्ख तेरे चोंच आहा क्या तेरा जिस्म क्या तेरे पर लोग तुझे पालते हैं आरे तुझे क्या क्या नहीं खलाते है तेरे को बदाम तक लोग खिलाते हैं का अरे क्या खुश रहता हो तो तब बोला कौन बोला रहे तुछ नहीं है बोले बिलकुल बोले तुझे क्या तकलीफ ही है बेटा कि तुम चार चक्कर लगा गए हरे में हरा तुमको दिखता नहीं था मैं ये कोई रंग है साला पेड़ में मिल जाता हूँ तो तीनों आए महराज महराज बोले हां भी तो ते बोले महराज एक मौका दे दो बशता वो बना दो बश्त और पीकॉप बने क्या नैशनल बर्ड है क्या मस्त है यार मरान ने बोला तीनों को बनाता हूँ अभी लेकिन शर्त वही है एक बार जाके मिलाओ अब तीनों भागे भागे गए मोर ढूले और मोर के पास जाके बोले मोर क्या जिंदगी दिया इश्वर ने तुझको देख आहा तेरे पर जब खुलते हैं ना ये तेरे नाचने के इंतजार में जब घटा बरसती है और जब तुझ नाचता है दिवाने हैं लोग तेरे तस्वीने लेते हैं एक एगंटा चार्ट करने हैं कि कब मोर नाचेगा घटा बरसेगी और हम कब तस्वीर खीचे लिए और नेश्रल बर्ड है पढ़ाया जाता है त पर जैसा ना भाग जाए बड़ा खुश रहता होगा तो मुह बोला कौन बुरा रहे तूब का तुर को भी ट्कलीख हैमने चक्रद्जिका क्या तकलीब मूर ने बोला द्धान से एक आवाज सुनों आवाज पाल लगा के तीनों सुनों आवाज आगी ठाल आयरे है क्या है उस तो बना और ध्यान से सुनाई आवास पास आ रही है हाँ क्या है बना शिकारी है हल्वे ठाक और माँ को मार डाला एक एक पंक नोचा गया है उसके जिसम से और ये पूरे शहर में पूरे देश में बेचा जाएगा लोग अपने घरों में लगाएंगे और ये बाद अध्या अध्या अमर कोई जीवन है क्यों बनना है मोर इस तो बोला खुश नहीं है अगले घंटे का पता नहीं है कैसे खुश रहूं उस तो बोला तेरे इसाब से फिर क्या बनना चाहिए और कौन सबसे खुश है तो कोई तो मोर ने बोला तू तो कवा बोला मैं कैसे तो मोर का जवाब सुनिये मोर ने कवा को का तुरे मठन बिर्याणी सुनी कवा बोला हाँ चिकन बिर्यानी सुनी, बोला हाँ, कववा सुनी बिर्यानी, बोला नहीं, बोला तुझे जान का खत्रा है, बोला नहीं, कोई तुझे मारेगा, नहीं, तुझे किसी से तकलीफ, नहीं, किसको तुझे से तकलीफ, नहीं, मस्त जी रहा है साला हमें, तो अगले घंटे का नही किसी से अपने तुल्ला मत करूं तुम्हारे जैसे आदमी बढ़वान ने दूसरा नहीं बनाया अगर कभी पीजिय दुखं लगा तुमको कहीं हो रहा तुम्हारे जैस आदमी है कहीं नहीं है नहीं है यहार You are younique Don't compare yourself